अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा आपकी आधालत रजट शेर्मा के साथ से लोग सवाल पूछना चाहते हैं जिनके बारे में लोग के मन में क्यूरसिटी होती है पिछले दिनों मैं जहां भी गया लोग ने मुझे एक शक्स के बारे में कहा आप इन्हें आपके अदालत में बुलाई है और मैं भी सोचने के लिए मजबूर हो गया यह कौन है जिसके बारे में हर पुब्लिक फंक्शन में लोग मुझे कहते हैं जिसके बारे में लोग मैसेज भेजते हैं दर्चों को की बार-बार मांग आती है पता किया इनकी सोशल मीडिया पर काफी फॉलोइंग है जब यह अपने घर से बाहर निकलते हैं तो सड़क पर ट्रैफिक जाम ह हो जाता है लाखों लोग की भीड़ कठा हो जाती है इस चक्स को आपके अदालत में अमर्तित कर रहा हूं प्लीज वेलकम वागेश्वर धाम के प्रमुक्स धिरेंच कि संसास्त्री और धिरेंच किशन शास्त्री पर मुकदमे में आज हमारे जज हैं वरिष्ट पत्रकार विनोध अगनी होती है इससे पहले के मुकदमा शुरू करें जमा सवालात का सिलस्रा शुरू करें आज के जज विनोध अगनी होती के साज़त चाहेंगे आज की कारवाई शुरू करने के लिए इदायत है मुकादमा शुरू करने की और इससे पहले कि पहला एज़ाम लगे शास्त्री जी पर एक नज़र डालते हैं शास्त्री जी के लाइफ पर आज कल पूरे देश में बागेश्वर धाम के प्रमुख धीरेंदर कृष्ण शास्त्री की बहुत चर्चा है कोई उन्हें चमतकारी कहता है कोई उन्हें अंतर्यामी कहता है कुछ लोग उन्हें पाखंडी कहते ही लेकिन धीरेंदर कृष्ण शास्त्री खुद को पक्का सनातनी बताते हैं अब इंदर कृष्ण शास्त्री का दावा है कि उनके ऊपर बजरंग बली की विशेश कृपा है वो भक्तों का दुखदर्द सिर्फ अपने इश्ट तक पहुंचाते हैं चुके भक्तों पर कृपा बरस रही है इसलिए धीरेंदर कृष्ण शास्त्री का प्रताप भी बढ़ रहा है उनके भक्तों की संख्या अब लाखों में है धीरेंदर कृष्ण शास्त्री सिर्फ 26 साल के हैं साल दो साल में ही बागेश्वर थाम के पीठा धीश्वर के रूप में विविख्यात हो गए अब बड़े-बड़े मंत्री और अफसर भी उनके दर्बार में हाजरी लगाते हैं धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री सबसे पहले नजरों में आए जब संसकार पीवी पर उनकी भागवत कथा दिखाई जाने लगी फिर वो चमतकार भी दिखाने लगी 21 सदी के इस कथावाचक के विडियो आजकल हर मुबाइल में हो बाबा इंस्टाग्राम से लेकर फेस्बुक तक हर जगह चा चुके हैं जैसे जैसे धीरेंद्र क्रिष्ण शास्त्री की लुकप्रियता बढ़ी तो विवाद भी सामने आगए धीरेंद्र क्रिष्ण शास्त्री का दावा है कि वो कोई पैसा नहीं लेते जो उनके दर्वार में आना चाहता है उसे सिर्फ हनुमान जी के यहां नारियल बांध कर अरजी लगानी पड़ती है धीरेंद्र क्रिष्ण शास्त्री एक अच्छे वक्ता है अब उनका संकल्प है कि वो सनातन धर्म को घर घर पहुँचाएंगे और भारत को हिंदू राष्ट्र घोशित करवाएंगे आपकी अदालत में धीरेंद्र क्रिष्ण शास्त्री अपना मुकद्मा घुद्र लड़ेंगे आपकी अदालत में बागेश्वर धाम के प्रमुक धेरेंद्र क्रिष्ण शास्त्री पर आरोप है कि ये पब्लिसिटी के लिए स्टंट करते हैं शास्त्री जी बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि आपको आपकी अदालत में बुलाएं सोशल मीडिया पर आपकी मैंने देखा बहुत लबी चोड़ी फैन फॉलोविंग है 40 लाख लोग आपको फॉलोग करते हैं बहुत सारे वीडियो मुझे लोगों ने भेजे आप सड़क पर निकलते हैं तो चार उतर फीर लग जाती है तो एक वीडियो मैं जनता को दिखाना चाहता हूँ जो आपके लोगों ने मुझे भेजा है तो ये वाकई में शास्री जी असली वीडियो है या पब्लिसिजी स्टन्ट है बनाय हुआ है लोगों की अपनी अपनी भावनाय होती है अपनी दृष्टी से देखने की ये बास्त्विक का एक जगए की नहीं है जहां जहां बागेश और बाला जी का दर्वा लगता जहां जहां बागेश और बाला जी की कृपास से दास कथा करने जाता ये तो कम है कैमरे में कम आया है और ज़्यादा है लेकिन 26 साल की उमर में इतनी चर्चा इतनी पब्लिसिटी कि ऐसा क्या है आप में जिसका गुरू बलवान होता है चेला पहलवान होता है जो लोग कहते थे कि ईश्वर नहीं होते या भगवान नहीं होते हमारी दिश्टी में इस चोटे से गाओं से गढ़ा गाओं मंद्र प्रदेश के बुंदेल खंड में एक छोटा गाओं गढ़ा है गड़ा में रहने वाला एक छोटे परिवार का बालक धीरंद्र कृष्ण अगर यहां तक पहुँच सकता है बाला जी की कृपा से तो भारत का प्रतेक व्यक्ति भगबत कृपा से कहीं भी पहुँच सकता है अगर यहां तक कैसे पहुच गए है यह जो लोग है जो फॉलो करते हैं जो आपके बारे में इतनी बातें करते हैं यह क्यों करते हैं च्या है आप में बागे शुर्बाला जी की कृपा वो सब पर है लेकिन आप अगर कहेंगे क्योंकि आप से जीतना तो बड़ा मुश्किल है तो हम पहले आपको साब कर दें कि चुकि आपका नाम तो रज़त सरमा जी है लेकिन हम आपको दयालू नाम से क्योंकि हमारी भारतिय परंपरा में बड़ों का नाम नहीं लेते तो हम आपको दयालू कहकर संबोधित करेंगे अगर बुरा ना लगे तो बैसे हम आपके यहां आज महमान है तो यह हमारा अधिकार भी है तो दयालू जी हमारे उपर सबके उपर बागेश्वर बाला जी की कृपा है लेकिन हमने अपने गुरुदेओं की चरणों की सेवा की उस सेवा के माध्यम से रिसी परंपरा की जो मंत्र विधा हमको प्राप्त हुई है वो हमारे पास एक ऐसी अनूठी है जिससे पूरा बिष्व की मंगल कामना भी करते हैं पूरा बिष्व अपनी समस्याओं के समाधान के लिए गुरू के नातिये बागेश्वर दाम चला आता है साइध इसलिए लोग हमारे पास आते हैं तो ये देखा कि जब से आप संसकार टीवी पर आना शुरू हुए और लोगों ने आपकी प्रवच्छन सुने उसके बाद लोगप्रियता बड़ी तेजी से बढ़ने लेगी हाँ एक कह सकते हैं माध्यम है पर देखो साधन है साधन है दरबार तीन पीडी से लग रहा हमारे दादा गुरू जी भी लगाते हैं हम भी 11 साल से लगा रहें नजर आपकी आज पड़िए और हमें ये लगता है कि हमारी गलती नहीं है देखने बाले की गलती ये बड़ी देर से देखा है हमें, हम तो पहले से ही गुरू करपा से चमकदार थे मुझे तो बहुत जल्दी देख लिया आपको अभी तो आपकी उमर ही कुछ नहीं है हम उस संपरंपरा से हैं, जब पांच बर्स की अवस्ता में ध्रुजी लीला कर सकते हैं पहलाज जी लीला कर सकते हैं, तो हम 26 साल में क्यों नहीं लीला कर सकते हैं तो आपने क्या-क्या लीलाइं की हैं? कोई ऐसी लीला नहीं की जिसमें हम फसे हैं लेकिन आपकी अदालत में आए हैं, अब आपके उसमें आप जो कह रहे हैं, तो हमारी जीवन में गुरू करपा से जो जो किया, सब सनातन के लिए किया, और केबल सनातन के लिए करें। लीला का मतलब यह हम कोई इश्वर नहीं है, हम कोई भगवान नहीं है, साधारन जैसे यह इनसान है, वैसे हम मानव हैं, हमें कोई अलग नहीं है, बस हमने अपनी परंपरा को ठीक से जाना यह अलग है आप जब स्कूल में पढ़ते थे तो जैसे बाकी चात रोते हैं ऐसे ही थे लगभग और मास्टर जी कहते थे ये स्कूल में ना है तो अच्छा है इतना शरारती है हाँ उपद्री तो थोड़ा थे क्योंकि हम जाते थे तो बहुत कम जाना होता था लेकिन बहुत गंभीर और सम्मभाव से हम जाते थे और लोगों की भावना हैं हमारे पास रहे थी, चुकि हमारे दादा गुरू का नाम बहुत प्रिशिद्ध था, दादा गुरू के कारण, लोग हमको भी प्रेम देते, तेशने देते, दुलार देते, हमारे दादा गुरू जी को हनमान जी का दो बार शाक्षाता कार हुआ, और उनके अन्याईयों ने माना। तो हम जब स्कूल में जाते थे, तो बच्पन से ये बड़ी कृपा थी, बच्चे हमारे पास आते थे, सब किलासे एक साथ हो जाती थी, नौमी, दसमी, आठमी, सब एक हो जाती थी, जिसमें हम बैठते थे, अचा माराजी बताईए हमारी कितनी परसेंटेज बन रही है, तो बच्पना उस वक्त ऐसा भाव रहता था दिखाने का, आप तो बहुत गंभीर हो गए, लोगों ने कहे करके हमें बड़ा गंभीर बना दिया, अचा ठीक है, तेरी पियारे चपन परसेंट बन रही, और महनत कर साथ हो जाएगी, निकॉन हनुमान जी बताते थे कितनी परसेंटेज़ गुरु पेरना, हम से कोई सकती बात नहीं करती है, कोई सामने नहीं हमारे पास बैठती है, हमें तो अनभव होता है, पेरना होती, जो रिशी परमपरा में पेरना है, जो हमारे भारत में अनेक अनेक मापरुष, तो हमको पेरना लगती है, ऐसा अनभव होता है, कि ऐसा होगा, जैसे हमें पेरना लग जाती ही, कि ऐसा होगा, वो हम लिख देते, और इष्ट कृपा से और अपने इष्ट के प्रती आस्था से वो बात सत्त निकलती है हमारा जीवन में बड़ा अभाव से गुजरा एक छोटी जोपड़ी रहती थी वो भी जोपड़ी कच्ची जोपड़ी उसमें पिताजी रहते थे हमारी माँ हमसे छोटी बेहन और उसे छोटा भाई पांचो लोग उसमें रहते थे तो उसी में भगवान को इस्थान था दादा गुरुजी निर्मोहिया खड़ा से साधूते तो ने परिवार से ज़्यादा मतलब नी था कोई ऐसा हम कोई हिश्वर नहीं है हम संसार से कोई अलग से ब्रमा जी की फैक्टरी से सेट नहीं है हम जैसे दुनिया है वैसे हम है बस गुरु परंपरा और हनुमान जी की क्रपा क्या होती है साध हनुमान जी नहीं और गुरु ने हमको चुना ये ललकार कर बताने के लि तो हनुमान जी ने आपको क्यों पकड़ा कुछ जादा ही घनिष्टता होगी हमारी उनको जादा मुहबत हम पर आई होगी लेकिन इस करोड़ों लोगों में हनुमान जी के लाखों भक्त हैं उन्होंने अपने लिए मांगा और हमने पूरी बिश्चो के लिए इसलिए हमें लगता है कि हम में और बाकीयों में अनते हैं देखे आप ने क्या मंगा इसके कुछ वीडियो मैंने देखे आप लोगोंसे कह रहे हैं कि आपके पास-चितना चाहे दान देदो अपना मकान देदो फ्लेट देदो बंगला देदो गोडा देदो गाडी दो सोना, चांदी, बैंक, एफडी, मंगत, चूतर, अंगूठी, लुगाई लड़का छोड़के सब मुझे देता है यह हमारा डिस्कलेमर रहता है दरवार के पहले का लोगों को जो भावनाय रहती हैं कि गुरू परंपरा के लोग और साधू लोग दरवार इसलिए लगाते हैं भगवान को इसलिए रखते हैं कि यह कमाई का जड़िया बनाते हैं और हमने अपने दरवार में बैनर लगा करके माइक पर ठोक करके बोलते हैं किसी भी प्रिकार का सुल के फीस दक्षणा नहीं लगता पर अगर तुम शिस्स मानते हो अपने आपको और हम गुरु हैं तो गुरु परंपरा के नाते अगर कुछ भी तुम देदो अगर आप भी इंडिया टीवी का ये हाउस हमारे नाम करें हमें कोई दिपर और लेते भी लेना बुरा नहीं है उप्योगता बुरी है लेकर के उसका सदपयोग करते या दुरपयोग करते हम लेते हैं कोई अगर देता है तो श्रीकार करते गुरु के नाते हम उस परंपरा से हैं जहां अंगुठा तक दान गुरू को दे दिया जाता है हम भी लेते हैं कितना कमा लेते हैं हमारी तो कोई fix कमाई नहीं है क्योंकि हमारी कोई company या business नहीं है कोई चड़ा जाता है हमारे पास करोडों सनातनियों का प्यार लाखों करोडों लोगों की दुआएं हजारों संतों का आसिरवाद इतनी हमारी कमाई कितने सनातनी इतनी कमाई हिसाब आप लगा जादा बातें इसलिए होती हैं कि आप क्यों stunt करते हैं publicity के लिए आप ऐसे ऐसी बातें कह देते हैं आप कहते हैं कि बीना वीजा के हनुमान जी रावन की लंका में घुज गए थे ये जो मॉडरन युवान भाई बहन है इनको लंका प्रवेस के बारे में बताएंगे तो इनको ये लगता है कि ये घिसी पिटी बातें इनके दादा पर दादा बताते रहे ये विचारे उब गए इनको कुछ ऐसा चाहिए कि उस अध्यात्म से ये कनिक्त हो पाएं जैसे रावन ने मुझे से फोन पे बात की हाँ बिल्कुल हम वही बोलने ही बाले थे लगता है आज हमारी सक्ती आपके पास पहुँच को हमें आपको समझाना है रामड से फोनका बात का मतलब सब के अंदर रावड बैठा है कोई ऐसा दुनिया में नहीं जो गलत कृत देख रहा गलत कर रहा और सच जानते हुए चुप है वो रावड की दिश्टी का आदमी तो हनमान जी लंका गए इसको इन युवानों को कैसे जोड़ेने तो बीजा पाटपोस फोरणर ये सब्द पता है तो इनसे कनेक्ट करने के लिए हमारा अध्यातन इतना विशाल और इतना अथा है कि उसमें कुछ भी आप डाल दो आप सोच रहे हैं कि आपको अध्यात पता है इनको नहीं पता इस देश की जनता को आप से जादे अध्यात पता है ऐसा हमने नहीं कहा हमें अपने हिसाब का पता है उन्हें अपने हिसाब का वो अपने में स्रेष्ट हैं हम अपने में कोशिश कर रहे हैं द्यार थी हमने ऐसा कभी नहीं कहा कि हम स्रेश्ट हैं और ये आरोप हमें नहीं लगता कि ठीक है आपका ये कहना कि मेरे पास एक गदा है जिसमें वाइफाई है और प्लेन में वाइफाई चलता है ये मजाग की बाते नहीं है लोगों की दृष्टी से भावना आत्मक देखा जाये तो ये बहुत गहरा बिश्ट है मजाग की दृष्टी से अगर कोई देखेगा तो देखो जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूलत देखी तिन तैसी भगवान की कोई लीला को सिर्फ लास लीला को उठाता है लेकर हम तो महाभारत भी उठाते हैं तो अपनी बातों की निसानी नजदीक रहे तो बेटा कभी गलती नहीं करेगा वो चार चांद लगाता रहेका शासे जी इसको कहते हैं आप अंधों के शहर में आईना बेचने की कोशिश कर रहे हैं ऐसा हमारा भाव नहीं है अपित्व हमारा भाव ये है कि उस केबल वाई-फाई को हम बताते हैं तो अध्यात्म आस्था इश्र से जुड़ करके नास्तिक भी आस्तिक बन जाता है तेखिए, आपको Chelsea भूले भाले लोग को बताना चाहिए, कि भई, ये मैं मजाध में कह रहा हूँ, और ये मैं असल भी कह रहा हूँ. यह हम बहुत बार बोलते हैं, बिनोध हम कर रहे हैं, हम बहुत बार बोलते हैं, अब कोई हमारे बिनोध को सीरियस ले ले, तो वो उसका निजी यह नभूँ तो अब मैं लोग को बता दू कि एक बार बगेट टिकेट पकड़े गए थे आप रेलवे में यह तो पताना चाहिए बिल्कुल पकड़े गए थे लेकिं यह भी बताईए कि हम टीटी से ही 1100 रुपिया लेकर आये थे उसी टीटी से लेकर आये थे और जिस बाई भाई भाई की आपने चर्चा की उसी बाई भाई भाई की दम पर उसके बाप का नाम बता कर लेकर आये थे इसी तरह की बातें कहके ऐसे दिखाते हैं जैसे चमतकार कर दिया जैसे मेरे उपर हनुबान जी की बहुत कृपा हो गई मैं भविश्वक्ता हूँ और फिर जो भोले भाले लोग हैं वो प्रभावित हो जाते हैं हमने कभी एक नहीं दावा किया कि हम चमतकारी हैं आज भी आपकी अदालत में हम कहते हैं कि हम कोई चमतकारी नहीं हैं हम कोई ईश्वर नहीं हैं हम कोई महत्मा नहीं हैं हम एक आम इंसान हैं लेकिन हमारी अपने इश्ट की परती आस्था रिसी परंपरा के प्रती आस्था है जो महरसी बालमीक से पत्र दरबार की महमा चली है उस महमा का हमानुकरन करते हैं और उस आस्था में उल्जनों में का रास्ता मिल जाता है तो उसे आप चाहे चमतकार मानिये अत्वा फिर आप अपनी गुद्धी से जो जिसने जो जाना वो हमें माना देखें शास्ती जी बहुत सारे ऐसी लोग हैं गरीब हैं परिशान हैं बिमारियों से ठके हारे हैं डॉक्टर से आशा छूट जाती है होस्पिटर से आशा छूट जाती है वो आपके पास आते हैं वो सोचते हैं यहाँ इलाज मिलेगा किसी का बच्चा बोल नहीं सकता कि वो लोग बड़ी आस्था विश्वास लेकि जो मैंने जानकारी हासिल की वो आते हैं सोचते हैं कि यहां से शायद उन्हें कोई रास्ता दिख जाएगा और उन्हें मिल जाता है जो आते हैं शुद्धा पूर्वक आते हैं देखो जिन्दगी में अगर वो परिशान है और ड चांडा सो सात्ताबना मिलती है तो क्या ये भी कम है बिना पैसों में बिना धक्षना दिये बिना कुछ लगे अगर हनमान जी से जुड़ रहा अगर वो प्रभू से जुड़ रहा अगर उसे जीवन जीने में चार दिन की जिन्दगी है डॉक्टर ने कह दिया तो मर जाओ लेकिन बागेश्वर धाम की नाम से उसके चेरे पर मुस्कुराहट है कि मेरा हारी का सहारा है तो अगर ये मुस्कुराहट उसके चेरे पर आती इससे किसी को गुस्ताकी क्यों देखिए अगर बागेश्वन धाम आने सिलू का इलाज हो जाता है तो फिर आपको कैंसर हॉस्पिटल बनाने की क्या जरूरत है यही तो हम बताना चाहते हैं कि दुआ और दवा दोनों आवश्चक है हमने यह नहीं कहा कि हम डॉक्टरों के खिलाप है अब मैंने पूश लिया तो आपने दवा एड कर दिया उसमें नहीं औस धाले बागेश्व धाम पर खुलवाया है और मंदिर के समीब खुलवाया है वहाँ पर ग्राम पंचात का भवन है वहाँ पर आरियोवेदिक औस धाले है दुआ और दवा मतलब नीचे दवा है और वहाँ ठीक नहीं हुए तो दुआ के लिए चड़ जाओ मंदिर पार दोनों काम करें तो ठीक है और ये कोई नई बात नहीं है हमने एड नहीं कि डॉक्टर खुद एड करता है अपरेशन करता है जब ठीक नहीं होता तो वो भी कहता है तुम भी प्राथना करो लेकिन ये सही है कि जिस इलाके में आप हैं उस इलाके में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इसी तरह परची निकालते हैं जो इसी तरह दूआ की बात करते हैं पूरे भारत में रिशी परंपरा के अनेक लोग हैं बहुत लोग तो नहीं कह सकते पर अनेक लोग पूरे भारत में है केबल हमारे अलाके में नहीं हमारे अलाके में बागे शुर्बाला जी की महमा और दादा गुरू जी के पास दरवार शे करपा से बहुत से महापुरुश और भी मैं बतातू एक लबलेश नाम के गुरुजी है 20 साल के उम्र है और वो भी इसी तरह से पर्ची निकालते हैं हम कभी ऐसे मिले नहीं इस भाव से हमारा कभी मिलना नहीं हुआ और इस बिसाय पर उनका निजमत हो मत तो पता नहीं उनके ओपर रेप का इजम है और वो जेल में है तो उस एर्या में ऐसे है अब भी बहुत सारे लोग है अभी हम अरजी लगाने के हिसाब से घूमे नहीं है आपका होते कि इस बार जाकर कर के घूमेंगे कितने लोग है अभी तो हमें एक पता है श्यों कहते हैं हमारे पास सिद्धी है एक जैपूर में हैं उन्धों ने बताया कि मैंने करण पिशाज को साधे ओड़ा है और वो भी किसी की बी डेट आप बर्त बता देते हैं किसी के परिबार वालों का नाम बता देते जनताम फिजीरों सवाल कुछना चाहते हैं? आमतोर पर क्या होता है कि संत का नाम आते ही हमारी माइड में एक इमेज बनती है जाड़ी होगी बहुत ही जो उनकी वेशभूशा होगी बहुत ही सिंपल और सरल होगी लेकिन आपकी वेशभूशा देखे टोपी देखे लगता एकदम कलरफुल रहता है दुनिया ही रंगीन है तो साधू को भी रंगीन होना चाहिए बहुत बढ़ी है जब सात रंगों की भरी दुनिया है माई डियर सिश्टर सात रंगों से भरी दुनिया है तो मुझे क्या दिकत है और हम कोई साधू नहीं हम कोई महात्मा नहीं नहीं हमने चोला ले रखा है हम एक बरण विवस्था की बात नहीं करेंगे हम एक गुरू के सिस हैं और आम इंसान है और अगर कोई सरनेम पूछे तो हम सुखलवंसी है सरीउपारी बरामण है तो जो साध बरामणों की भेसभूसा है बो हमने धारन की गुरु के नहते हमने ये पादुका अपने ये परंपरा को निर्वाहन करने के लिए धारन की और टोपी कोई आया तो देगे, अगर आप कुछ दो बहन हमें तो वो भी सुईकार है आप चाहो तो कुछ हमें पहनने को दे सकते हैं, हम पहन लेंगे एक वेबसाइट दे लिखा कि यह जो टोपी पहनते हैं, यह पहनाने वाले से भी कुछ धक्षना लेते हैं, जो कपड़े पहनते हैं, जो कपड़े जिसके दिवे पहनते हैं, उससे भी कुछ पैसा लेते हैं आज तक ऐसा कोई मिला नहीं है, खोज जारी है किसी न हमें आज तक दक्षणा नहीं दी टोपी पहनाने के नाम पर या कपड़े पहनाने के नाम पर हम तो राहे चलते कोई मिल जाता है तो उसका पहन लेते हैं अपना दे देते हैं हम तो साधू उस परंपरा के हैं लेकिन अच्छे लगते हैं आपको रंग बिरंगे कपड़े बहुत आनन दाता है क्या दिक्कत है साब किसी को दिक्कत है वहम से जादा रंगीन पहने हैं एक शैर ने कहा कि जो खांदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं नर्म अपना आपका लहज़ा बता रहा है यह शूरत नहीं लोगों को लगता है हमें लगता है कि हमारे जीवन में ना हमें धन प्रिये है ना मान प्रिये है ना सम्मान प्रिये है हमें हनुमान प्रिये है और हम ने जब से जनम लिया तब से हम धनुमाने क्योंकि हमारे हनुमान और दुनिया का प्रतेक हनुमान भक्त धनुमान है जिसके जीवन में हनुमान अब वो निर्धन है इस दुनिया में जिसके जीवन में भगवान नहीं वो निर्धन है और अगर बाप हनुमान हो और धनुमान हनुमान हो और उनका भगत अगर रंगीन ना हो पीला लाल ना हो जब हनुमान जी लाल दे है लाली लिसे हो सकता तो लाल पगडी क्यों नहीं हो सकती ये मुझे पता चल गया है कि आप इसी तरह की डायलोग बाजी करके ही इतनी पॉपुलर हुए है लेकिन एक ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक के बाद आपके अदालत में धिरिंत के शात्री पर जनता के लजामात और सवालात का एक और दालत हम सनातन दर्म के कटर हैं और सनातन का ब्रोद हमें मुसल्मानों से डर नहीं है ना पादरियों से इसाहियों से अपने में भी रहने वाले कुछ जैचंदों से भी डर है जो सनातन का ब्रोद कर रहे हैं हम उनके खिलाब भी बोलते प्रदेशन कारी जो है वो लगतार पथ्षू की परसाथ कर रहे हैं दस वारा घंडे के अंदर अंदर तीन आतंगवादी हमले हो चुके जहां पर इसमें फायर कॉंटिडियूस किया जा रहा है और वहां से भी काउंटर फायर आ रहा है उन्नीस सालों से सच की बेबाक आवाज इंडिया टीवी आपकी आवाज खबर जो सच दिखाए जो निश्पक्ष हो बिना किसी एजेंडा के हो कोई बहस या शोर न हो बस खबर आज की बात रजट शर्मा के साथ शोर का खबर ज्यादा ना पक्ष ना विपक्ष सिर्फ निश्पक्ष बेबाक सवालों और संबादों का मुकाबला शाम पाँच बजे इंडिया टीवी पार्ट कभी तीखे सवाल आपने सनातन धर्म के नाम पर धंकियां देनी की दुकान तो जो भी मोधी सरकार का विरोत करता है उसके घर सीबी आई भेज देते हैं कभी पेबा कंदास कभी मुस्कुराहत के साथ कभी दिल की बात कोई थी उसमें आप कुछ बोले ही नहीं तो कभी अंसुने रास करन अर्जुन के सेट पे आपने शारूप खान को बूली मारत दो एक साथ था लेकिन यह आपको बिस्तर रहा है अलग अंदास के साथ हर दिल पर राज आपकी अदालत आपकी अदालत में आज हमारे मेहमान है बागे शर्पीच के प्रमुख धेरेंद के शन्शास्त्री आपकी अदालत में अगला पना आपकी अदालत में बागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री पर इल्जाम है कि ये असभ्य भाशा का प्रयोग करते हैं शास्त्री जी कुछ लोग आपको प्रिटा जिश्वर मानते हैं, कुछ लोग गुरू मानते हैं, लोग माहराज कहते हैं, बड़ा आधर करते हैं, कोई संत कहता है, लेकिन आप जिस भाशा का प्रयोग करते हैं वो इस गरिमा के अनुकूल नहीं लगती करेंद्र जैसे आपन को का कि तुझे नंगा कर दूँगा यह सादू की भाषा तो नहीं हो सकती यह संद की भाषा तो नहीं हो सकती ब्रामन समाज पर कॉमेंट करने वाले एक व्यक्ति को आपने कहा मूर्ख ठठेरी के बरे नकटा तो यह ठठेरी क्या होता है यह कोई हम जाती बाद यह नहीं है इसमें होती है बालक कोई गलती कर देता है तो माता है अपनी बालक को कहते है अरे ठटरी के बरे सुधर जा ना कटा तो हम ने हम बहुत गाओं के भोले-भाले अनपड गवार आदमी अगुठा चाप है ठीक से पढ़ाई की नहीं तो गवार आदमी है तो जो मा की हमारी जो जो परिवारिक बोल्चाल है उस परिवारिक बोल्चाल में अगर कोई साधू के उपर टिपड़ी उठाएगा रामचरित मानस पर टिपड़ी उठाएगा या भगवान पर टिपड़ी उठाएगा तो सुभाव सनातनी हिंदु होने के नाते वो लहजा निकल जाता है और सठ देखे आप अपने आपको बड़े पढ़ा लिखा गवार कह करके तो नहीं छुप सकते उसके पीशे आपने उनसे कहा कि तू मुझे मिल जा मैं तुझे मसल दूगा यह हमने कहा क्था बाचकों को पाखंडी कहा था जिस बिसे पर आपने यह पिन किया है उन्होंने कथा बाचक हो सकते पाखंडी पर पर पर्टिकूल अनाम लिजे सब नहीं हो सकते इस भारत में जगदगुरु स्वामी राम अबद्राचार भी है मुरारी बापू भी कथा व और इन महापूरुशों पर इलजाम नहीं है तो सब कथा बाइं एक पत्रकार गलत हो सकता सब नहीं हो चाहिए खिले अगर सब पत्रकार ऐसे होते हैं यह हमारी धूर्तताह तो उसना सब कथा बाचकों को ऐसा कह था है तब हमने उस चाहा था कि बाए अगर तुम ऐसा कहा पूछा तम्हाल की तो पिट तो पूछब थाती एक पु में ंलें, लेकर किसि ने उनसे पूछा तुम JUST क्हें आते, ने पूछा कि पतनी जगडालू, बड़ी रिसालू थी, बड़ी बिचित्र थी, और वो शंत तुकाराम जी को एक बार गन्ने के लिए भेशती, गन्ना वो एक लेकर साम को आते, तो उनके सरीर पर प्रहार कर देती, एक गन्ने के दो टुकडे हो जाते, पर तुकाराम बहुत अद्वु महापुरुष्टे, उन्होंने कहा, देख, तु कितनी ज्यानवान है, पहले गन्ना एक था, हम लोग दो थे, तुने मेरे सरीर पर प्रहार करके, गन्ने के दो टुकडे कर दिया, अब एक तू चूस, एक मैं लूग, तो लेकिन देखे, आपने जो बोल चाल उसमें करते हैं, जो कई बार हमारी भासा लोगों के अनरूप फिट नहीं गए, कभी ने आपको नहीं लगता कि संतुकाराम जैसे महान संत के बारे में ये कहा दिया, तो गल्ती माननी चाहिए, बिल्कुल, अगर ये किसी की भावनाओं को ठेज पोँचा, तो संतों के प्रती हमा किसी को ठेज पोँचा, तो हमें नहीं लगता कि हमारे द्वारा उनको ऐसा कहा, लेकिन अगर किसी को ठेज पोँचा, और सब्द ऐसा मूझ से फिसल गया, तो हम छमा प्रत्न, कोई संतुकाराम जैसे, अब मैं एक और उधरना को बताता हूँ, अच्छा किया कि आपने च् निकले, आपने कहा कि कई बार लगता है कि 33 कोटी क्या कब पढ़ गए और समझदार के लिए इशारा काफी है, जिन साहीं बाबा को करूरों लोग मानते हैं, करूरों की शद्धा उनमें हैं, उन्हें भगवान मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनके मंदिरों में लाख करेकी भाशा, बात ये थी, प्रशन ये था, क्या साहीं बाबा हिंदू है या मुसल्मान, हम ने का हम तो उस वक्त थे नहीं भाई साब, अगर होते तो देखते टोपी पहनते थे कि माला, हमने जो सुना है, कोट ने कहा यसा एक पत्रकार में, पत्र बारता में निकला है, क लेकिन आपके कहने से लूं की भावना आहत हुए, हमारा किसी भी संत के पृती अनादर नहीं, सब धर्मों के पृती संबान है, जो जिस धर्म को मान रहा बल पूरबक उसको मानना चाहिए, हम सिर्फ अपने धर्म के कट्टर हैं, सिर्फ ये बताना चाहिते हैं, तो आप से आपत्ती नहीं है हम किसी साधू से कैसे आपत्ती हो शक्ति क्योंकि इस सनातन धर्म के आप बात करते हैं वह सबसे पहले तो संयम धैर भाशा पर नियंतर यह सब लेकिन कब तक धैर है कब तक संयम राम की यात्रा पर कब तक पत्थर सहेंगे पालगर के संतों को बरब और लोगों की दृष्टी में हम असंयम्मत हैं तो यह हमें बने रहने दीजिए कि अच्छी बातेकि एक हैं अछी आप अपत्ती नहीं है। प्रति हैं जो नगने दृष्टी में जो आप इसे संच्रति को चणने बरृईपल कर से लिए वापणी क्षठी बना रहे हैं। तो असदू दूरोवेसी जैसे लोग को ये कहने का मौका मिलता है कि इन लोगों को अनाप, शनाप बाते करने का अधिकार दे दी आसरकार ने उनको लगता है कि इस तरह की बाते करते हैं उससे समाज में नफृत पैदा होती है, दिवारी खड़ी होती है हम करें तो चोरी वो करें तो सीना जोरी उनके मंचों से मारने काटने की बात होती तब नहीं अक्षर धाम में 40 हिंदूओं को मारा जाता तब नहीं है उनके खुले मंच पर धर्म परिवर्टन करवाया जाता है तब कुछ नहीं होता है उनके खुले मंच पर संतों को कितने संतों कि हम आपको वीडियो किलप न दिखा दे उनके खिलाप टिपड़ी की गाली बकी गई यहां तक कि हमको भी रोज पांसो गालीयां आज दी जा रहे हैं तो क्या यह सही है शास्री जी हिंदू समाज में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह की भाषा का इस्तिमाल करते हैं जो इस तरह की धंकिया देते हैं जो दूसरे धर्मों के भावनाव का आहाद करते हैं हमें लगता कि हिंदू समाज धंकिया देता है जबाब दे। मसलने बाला विषय है जो हमने बोला है वो किसी मुसलमान के लिए नहीं बोला एक हिंदू व्यक्ती के लिए ही बोला जब उसने संतों पर उंगली उठाई थी और बोलना हमारा हमें मौलिक अधिकार है हम भी भारतिय नागरिक है मुसलमानों से कुछ परिशानी है बिलकुल भी नहीं हमारे तो मित्र भी है मैं तो यह भी सुना कि आपकी बेहन की शादी एक मुसलमान से पैसे लेकर आपनी करवाई थी आज भी हमारा मित्र है अभी पास दिन पहले ही मिला चाय भी पी और हमारा लगबग 500-600 मुसलमान परिवार है जो आतमा से जुड़े है इस भारत का प्रतेक नागरिक अपने हिदय पर अगर हाथ रखे न अब मेडिया में वो कुछ भी बोले तो उसकी रंगों में राम और कृष्ण का ही बिलट बहर तो हम मानवता के पुजारी हैं जातियों के या पंत के पुजारी नहीं हम इसको लेकर मेरे पास और इल्जाम है हम एक ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक के बाद आपके अदालत में धीरन के शाथी पर जामात आपका एक और चाह जी से लगी जी जरा हो गया हमारी इंडिया टीवी की गाड़ी जिस पर हमला हुआ है पाईरी दुवारा यहां पर शुरू हो गई है यह देखे पत्थर लगातार आ रहे है 19 सालों से सच की बेबाक आवाज इंडिया टीवी आपकी आवाज क्या बनेंगे संयोग क्या होंगे प्रयोग 24 की पिछ है तैयार क्या विपक्ष लेगा आकार या मोदी ही हैं स्विकार कहानी कुर्सी की सुबार से शुकरवार दोपहर एक बजे सिर्फ इंडिया टीवी पार मैं वर्षा मैं सुन नहीं सकती बोल नहीं सकती पर इस मंच का हर पल मैं इंजॉय करती हूँ हर सवाल और हर जवाब को समझ सकती हूँ आपकी अदालत आपके और मेरे लिए आपकी अदालत दिल से तो आईए शुरू करते हैं आज का मुखतमा आपकी अदालत अब खास लोगों के लिए आपकी अदालत की स्पेशल स्ट्रीमिंग इंडिया टीवी के यूट्यूब चैनल पर रोबर्ट और रफ्तार नॉलेज लगाता टेक्नोलोजी जो बददकार हर पांग बदलती टेक्नोलोजी की दुनिया में हम रखेंगी आपको अपडेट टेक्वीन्ज देखने के लिए लोगान करें वेल्कम बैक आपके अदालत में आज मुकब्मा चला रहे हैं धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री पर आपके अदालत में अगला ज़सा आपकी अदालत में बागेश्वर धाम के प्रमुक धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री पर आरोप है कि ये अपने विरोधियों को धमकी देते हैं शास्त्री जी सुनाया कि विरोधियों को धमकी दे रहे थे आप लेकिन आज कल आपको भी धमकिया मिलने लगी हैं आपको भी लोग कहने कि जांको खत्रा है ये कोई नई बात नहीं है इस भारत में जब जब भी सनातन की बात किसी ने पुरजोर तरीके से उठाई है तो उसको मिटाने के लिए और उसको डिगाने के लिए तरह-तरह के स्वांग और शडयंतर तरह-तरह के प्रायोजित धंक से उसको फसाने के उपाय किये गए है लेकिन सिर्पर सीता राम फिकर फिर क्या करें और रही बात धमकी के तो सादू परंपरा में या हम अपनी गुरू परंपरा में कभी किसी को धमकी नहीं देते हैं हम सिर्फ यह कहते हैं काइदे में रहोगे तो फाइदे रहोगे आपके लिए सुरक्षा की मांग करने के लिए आपके समर्थकुने जंतर मंतर पर एक प्रदर्शन किया उसका वीडियो मैंने देखा है और जो लोग वागेश्फर धाम के नाम पर महां प्रदर्शन कर रहे हैं वो कह रहे थे अब चाकू छोड़ो तलवारे रखो अब इन लोगो गोली मारो और वो लोग बहुत ही हिंसक भाशा के इस्थमाद नहीं है और इसकी छूट हमने कदापी किसी को नहीं दी क्योंकि हम स्वयम यह कहते हैं कि जिन्दगी में याद रखना सनातन धर्म दो धर्म है जो अहिंसा का पुजारी है और हम इंसा के पक्षधर नहीं है क्योंकि हिंदू का अर्थ ही होता है जो हिंसा का दमन करें लेकिन आपने तो कुछ रियक्ट ही नहीं किया वो आपके स्पोक्सपरसन है उन्होंने कहा कि अरे तुम सब कब मारोगे जब सब मर जाओगे इसायों को मुसल्मानों को कब मारोगे नहीं ये बात बिल्कुल गलत है क्योंकि सब को जीने का अधिकार है और हमें ऐसी कोई जानकारी नहीं लगी और हमारी तरफ से कोई लोग नहीं गए अब मैंने आपको जानकारी दे दी आप चाहें तो मैं आपको वीडियो भेज दूँगा वो देख लीजिए बिल्कुल हम एक बार बोलेंगे उनको बे जिजग बोलेंगे हम कभी इसके पक्षधर नहीं है हम भारत में बहुत प्रैम और बहुत ही अहिंसा पूर्वक जीवन के पक्षधर है इसलिए हमने हिंदू राष्ट की मांग किया इतने अहिंसा के पक्षधर हैं आप आपने खुर भार का कि अब सब हिंदू अपने हाथ में हत्यार माला और भाला रखो ये तो हमारी देवीदियोताओं के भी हाथ में प्रतेख भगवान के हाथ में किसी के हाथ में मुगदर है तरशूल है उनसे भी लोगों को आपत्ती होगी जिने दिक्कत है हम सुरक्षा करना भारती सम्मिधान में भी हत्यार देने का लाइसंस दिया जाता है उसको बंद करवाया जाए जो हत्यार देने का लाइसंस है आत्मरक्षा के लिए तो हम भी आत्मरक्षा के लिए भाला रखवा रहे हैं हमारी छंता नहीं ना बंदूक लेने की साब गरीब आद में है जब आप इस तरह की बाते करते हैं तो फिर सवाल यह उठता है कि आपकी सुरक्षा के लिए टेक्सपेर क्यों पैसा दे जनता क्यों पैसा दे आप इस तरह की बाते करेंगे भाला की बात करेंगे, बंदूख की बात करेंगे, गूली की बात करेंगे, तो धमकी मिलेगी, हाँ मिलेगी, लेकर हमने कभी बंदूख की बात की, हमने भाला और माला की बात की, रही बात सुरक्षा की, तो प्रतेक नागरे की सुरक्षा करने की जिम्मेबारी भारत सरकार क और हमें अपने इष्ट और भारत की सरकार पर भरोशा है, वरतमान सरकार पर भरोशा है, साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे, एक तो हमारा पहला भरोशा ही है, हमारे इष्ट हमारे अनुमान जी है, और हमारा ये धमकी नहीं है, और बार बार मरन कोई दर तो है आप कहते हैं कि मैं अब बुल्डोजर खरीदने वाला हूँ हिंदू एक हो जाओ पत्थर मारने वालों पर बुल्डोजर चलाओ ये भी हमारा अहिंसात्मक बयान है पूर अहिंसात्मक बुल्डोजर कबसे अहिंसात्मक हो गया वाह ये कुवा खोदने के भी तो काम आता है, तो हमने कहा कि अगर राम की आत्रा पर कोई पत्थर फेकेगा, तो बचाने के लिए भई बुल्डोजर खरीदो, और अगर किसी को अपनी सरीर की दिक्कत है, या किसी को अपने पंथ को दिक्कत है, वो क्रेन खरीदे ले, हमें क्या दिक्कत है, हम कोई रोक न ये कैसे गुरु है जिनकी परंपरा में कभी भाला कभी बुल्डोजर और फिर कहते हैं में इंसा इसका है यह हमारी रिसी परंपरा है यह भगवान राम के परमप्रा है थनुस्बान लिये तो अब थोड़ा टेक्नलोजी बढ़ गई है तो टेक्नलोजी के एसाब से हमें भी बदलना जो सीमा पर रिक्षा करते हैं, उसके बंदूख होती है, हमारे पाइब क्यों नहीं हो सकती। ऐसी बातें जानते यक्त से सुनी थी। बहुत साल पहले भृंडरानवाले से। यह कौन है। भृंडरानवाले पंजाब में जो आतंग बात पहला था, उसके सिंबल थी। पहनते हैं और सिख लोगों को करपान लेकर जाने की जादत क्यों नहीं होती तो मैंने उनसे का यग्योपवी से क्या नुकसान किसी को हो सकता है तो उन्हें का नहीं इससे भी गला गोट के मारा जा सकता है मैंने आप तो बंदूक की बात करें तो उन्होंने यही कह था कि कुश जरूरी हो, बरतमां सुमेह में आवर्शक है, और बुल्डोजर की बात अगर कहें, तो बुल्डोजर का पूर अहिनसातमक ब्यान है, और किसी भ्यक्ती से अगर आप जोड रहें तो उसका निजमत है, हमारा मतबंदो की तरफ सनातन धर्म का मत कै सत्य, अइंसा, दया, ख्यमा, दान, जब तप, मारकाट की बाद तो नहीं करता है, बीरता का प्रतीक है, बुल्डोजर, बुल्डोजर, चाय भी मंगवा दो साहब, हम चाय की बड़ी आदर, पानी और चाय दोनों भीजा जाए, जी, वैसे तो संतों को चाय पसंद नहीं आत पता चला है, आपको चाय बहुत पसंद है, क्या ये सही है? जी, बहुत सही बात है, जो रिशर जे ले, कौन सी चाय पसंद करते हैं? अदरक वाली चाय, और हमारे दादा गुरु जी को बहुत प्री है, इस चाय से हमारी याद जुडी हुई है, दादा गुरु से, हम दो भाई है बैसे तो, परताव चाचा के मिलाकर के दस भाई है, और हम जब दादा गुरु जी के पास जाते थे, तो सब ऐसी बैठते थे, तो दादा गुरु जी बहुत सिद्ध महापुरुष, बहुत कम बोलते थे, महापुरुष थे, तो वो चाय पीते थे, तो अपनी शाद के कारण बनाए और प्रतेख इसके पीछे एक और रहस है प्रतेख बालक को अपनी परंप्रा को छोड़ना नहीं चाहिए चाहिए किसी भी लेबल पर पहुँच जाए साइद ये भी शूत्र है शुरुवात जहां से हुई गुरू से शुरू जिसका जीवन हुआ उसे कुछ भूलना नहीं चाहिए इसलिए हम भूले नहीं ये साइद हमें लगता कि हमारी अच्छी आदत चाय बुरी आदत चमा कीजिए युबानों से प्रात्ना है मत पीना हम नहीं रुकेंगे और हमारे दादा गुरु ने तो श्लोक भी बनाया है कहो तो सुनाओ चाय पर श्लोक आपने नहीं सुना होगा एक बार सुनाओ केटली गर्ब संभूतम सक्करपत्ती मिस्रतम कप मध्धे ब्राजते देवियों चाय चंडकाय नमो नमा और केबल इतना ही नहीं है चाय और चाय दोनों जिन्दगी में बहन जरूरी है चाय हमारे लिए जरूरी है क्योंकि हमें लगता कि चाय से गुरु की याद आती है और जिससे ईशुर की याद आए वो बुरी चीज भी अच्छी है और चाय परमात्मा को पाने की चाय भी जिन्दगी में बहूत जरूरी है जिसके अंदर इशुर को पाने की चाय होती वो आदमी भी नमबर एक का होता चाय पैसों से आनों में आती रही, चाय आनों से रुपिया बनाती रही, चाय रुपियों से नोट बुनाती रही, चाय नोटों से कोठी चुनाती रही, चाय कोठी में मोटर मंगाती रही, चाय मोटर से होटल में जाती रही, चाय होटल में बोतल खुलाती रही, चाय क्या क्या ना करती कराती रही चाह पाली जिन्होंने वो पीले हुए चाह छोडी जिन्होंने वो रसीले हुए चाह जी से लगी जी जरा हो गया चाह हरी से लगी जी हरा हो गया अब एक ही चाह हमको चाहिए वो अगर चाह हनमान जी तो फिर क्या चाहिए अब आप ये मत कहिना कि ये डाइलोग बाजी है क्योंकि हम आपकी आपकी अदालत में ये कहने हमारा कोई भी बयान डाइलोग नहीं है हमारा प्रतेक ब्यान हमारे युवाओं को और भारत को जगाने का है मैं तो सोच रहा था कि आपको पेले से पता होगा कि मैं क्या पूछने बादा हूं सायद ये जो चाए आप पिस पीते हैं इससे एनर्जी आती है उर्जा आती है शक्ती मिलती है लग बग गुरू की याद आती है और देखो चाय पीना देखो, सच बात यह है कि चाय पीना ठीक नहीं, चाय हानी का रखे, भूख मारती है, लेकिन हम 24 गंटे में 18 गंटे सेवा करते हैं, लगबख 17 गंटे गदी पर बैठते हैं, भूख लगेगी तो नीद आएगे, नीद को मारने का एक बहुत अच्छा उपाय है, चाय पी लें दॉक्टर ही भासा में, यह ठीक नहीं है, यह सिर्फ समासिवर के काम आती है, या फिर जैसे शारुख खान की फिल्म पठान को आपने क्रिटिसाइज किया, वो भी चाय का असर था, चाय कोई नसा नहीं है, लेकिन अगर आप उसकी बात करें, तो हमने सिर्फ सनातन की बात कि सुकरवार को टमाटर और नीवू बिखना कम हो गए, और अगर आप सनातन के खिलाप कोई मूवी बनाओ, तो मंदिरों में, भगवान के चरणों में, और माता पिता और गुरू के परती आस्था लोगों की कम हो जाएगी, इसलिए बार बार हमारी संस्कृति, हमारे सना और हमारे भगवान राम को टार्गेट ना किया जाए, बिना देखे आपने फैसला कर लिया कि भगवान राम को टार्गेट किया गया है, सनातन को टार्गेट किया गया है, भगवारंग तो देखने की जरूरत ही नहीं है, खोनी भगवा है, रंग से किसी धर्म को जोड़न यह तो ठीक नहीं यह देश तिरंगे का देश है और तिरंगे में तिनो रंग है बिलकुल है और सब रंगों का सब्वारंग भी तो है तो हमने हमने कब अच्छा तो भगवारंग हरा रंग भी तो बेश्रम हो सकता है क्यों नहीं हो सकता है बस यह हमारी मांगे तेके ये जो ये इस तरह की जो मांगे करते ना उसी पर मुझे आपती है आप कहते हैं ये भारत राष्ट हिंदू राष्ट बने बेजिजक बने हिंदू राष्ट बनेगा ये जाती बात हम जाती बात के खिलाफ हैं कब तक गालियां जाती बात के नाम पर, कब तक राजनें तेक रोटियां सेकी जाएंगी, ये बंद करो अब, कब तक जाती बात के नाम पर बोटिन लेंगे, आप ये बंद करो, भारत को हिंदू राष्ट बनाओ, सामाजिक समरस्ता होगी, सम्मे समानता होगी, स्वहाद्रत होगी ना पत्थर गलेंगे ना राम चरित मानस जलेगी ना राम की उपर कोई चिपणी होगी हिंदू राष्ट होगा तो राम राज जा जाएगा भारत विश्व गुरू है यह जो देश है ना यह भारत के संविधान से चलता है वह संविधान जो बाबा साब अंबेट करने बनाया जा सकता संविधान का प्रथम प्रष्ट ही भगवान राम के चित्र से प्रारंब होता है वही संविधान जो भगवान राम के प्रिश्चे शुरू होता है राम सर्फ सनातन ठाथ देखे और जो देश धर्म निर्पेख्ष नहीं होते जैसे हमारे परोष में पाकिस्तान धर्म के आधार पर बना उसका क्या हाल है यह आप देख हैं पास खाने को रोटी नहीं है आतंग बात चर्म सीमा पर है जब इसलाम के नाम पर देश बनेगा, धर्म के नाम पर बनेगा तो यह होगा बिल्कुल बात सही आपकी लेकिन हम आपको बता दें, बाकी सब पंथ हैं, धर्म सिर्फ सनाता है सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मामला आया था और सुप्रीम कोट ने क्या का था एक्जेक वर्ड मैं आको बताता हूँ सुप्रीम कोट ने का कि भारत जैसे धर्म निर्पेक्ष देश में धर्म के आधार पर घ्रणा फैलाने की लोगों को बाटने की गुंजाइश नहीं है जी शुप्रीम कोट का हमारी तरफ से आधर है लेकर भारत हिंदू राष्ट था है बस घोषणा की जरूरत है देखें आप रंग के नाम पर फिल्मों का विरोध करते हैं आपने का कि ये फिल्म नहीं चलने देंगे हम सरफ सनातन के विरोधियों का विरोध करते हैं कोई रंग से कोई व्यक्ति से किसी संपरदाय से हमारा कोई विरोध है वो किसी भी ब्रादरी या समुदाय या समाच का चाय भली क्यों आपको ये भी समय ना होगा, जिस फिल्म का आप इतना विरोध कर रहे थे, जिसको आप कहा रहे थे कि लोग देखने ना जाएं, उसको करोडों ने देखा और वो लोग सुपर हिट फिल्म हुई हो नहीं भी चाहिए, हमने सुना सुधार भी किया है और सुधार करके कोई करे, तो फिल्मों से हमारा कोई विरोध नहीं है, क्योंकि वो एकला है, और कला के प्रती हमारा सम्मान है लेकिन आप तो बार बार कभी आप अमिर खान के फिल्म का जिखर करते हैं क्योंकि वो पीके वाली मूवी बना करके भगवान को गाल पर चिपका करके संकर जी को बात्रूम में बंद करता है तो क्या ये सही है जिसके प्रती हमारी आस्ता है लाखों लोग कहेंगे इस बात को सुनने के बाद जिनके प्रती हमारी आस्ता है, उनके साथ ऐसा मजाग किया जाए, भगवान के साथ खिलवार किया जाए, क्या ये सही है, और उसकी बात बोलना अगर बिरोध है, तो हम मरते दम तक बिरोध करें जास्तर जी, मुझे कभी-कभी लगता है, कि चोकि आपकी उम्र कम है, जैसे आप भिंडरान वाले को नहीं जानते, ऐसे ही फिल्मों का इतिहास भी आप नहीं जानते, एक फिल्म आई थी बैजू बावरा, उसमें भजन था मन तड़पत हरी दर्शन को आज, जो सबसे हिट इसे लिखा शेकिल बनायूनी ने, म्यूजिक दिया नौशाद ने, गाया मुझे रफी ने, हम आपको बहुत बिनमरता पूरवक कहें, कि हम किसी भी समुधाय की बिरोधी नहीं हैं, पुना हम कहते हैं, हम रहीम को मानने वाले और कभील का सम्मान करने वाले हैं, हम सेख अध्यात मित्रता ने भाने वाले, यह आपको समझने की जरूरत है, यह मलिक मुहमद जैसी और रस्खान का देश है, जहां पर उन्होंने भगवान का गुर्गान किया, हमने कभी बिरोध नहीं किया, सम्मान किया, रस्खान के पद गाय, रस्खान के पृती हमारा आधर है और भारत में सामाजिक सुछादर था, बनी रही, यह हमारी मांग है, और क्या यह नाजायज मांग है, जिन आमिर खान की दिखा कर रहे हैं, उसुल्म में जो भज़न था, जावे दक्तर ने लिखा और रह्मान ने उसका मेजिसिक दिया, जी, तो उसके परती सम्मान है, हम हमारा तो सिर्फ सनातन की बात है फंडा सिर्फ सनातन सनातन सिर्फ मैं कह रहा हूँ कि आपको जिसका विरोध करना है उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल कर लिजिए आपको न मिले तो मुझसे पूछ लिए बहुत अच्छा है अब आगे से एक कोशिश करेंगे लेक चाहिए क्योंकि प्रतेक भारती नागरिक को बोलने का अधिकार है और हमें भी बोलने का अधिकार है सनातन के लिए क्योंकि हमारा जन्म सनातन के लिए हुआ हमारा जीवन सनातन के लिए है और हम मरेंगे भी सनातन के लिए बोलने पर आपती नहीं है धंकी देने पर आपत तो भीतर से हाथ भी तो लगाता है हम तो गुरू परमपरा के हैं गुरू के नाते हम समझाते हैं माई डियर मेरे प्यारे सनातन के लिए मद्दू अजिसी बास या बोलेंगे तो अच्छा है नहीं बोलेंगे पर ठटरी बरे भी नहीं छोडेंगे एक और ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक के बाद आपके अदालत में धीरेंद के शास्ति पर इज़ामात और सवाल आपका एक और आपका क्या चाहते हैं वहनुमान जी से सनातन धर्म और हिंदू राष्ट फिर भी मांग पूरी नहीं होगी अगर हिंदू राष्टा आप कह देंगे कि बन गया तो हम अखंड भारत मांगेंगे परदेशन कारी जो है वो लगतार पथू की परसाथ कर रहे है दस बारा घंड़ी है अंदर अंदर तीन आतंगवादी हमने हो चुके जहां पर इसे में फायर कॉंटियूस किया जा रहा है और वहां से भी काउंटर फायर आ रहा है छे गंटे से जावाट चाहर भी तो तक है और मुद्रेश अभी भी जारी है उन्नीस सालों से सच की बेबाक आवाज इंडिया टीवी आपकी आवाज खबर जो सच दिखाए जो निश्पक्ष हो बिना किसी एजेंडा के हो कोई बहस या शोर न हो बस खबर आज की बात रजट शर्मा के साथ शोर कम खबर ज्यादा ना पक्ष ना विपक्ष सिर्फ निश्पक्ष बेबाक सवालों और संबादों का मुकाबला शाम पाँच बजे सिर्फ इंडिया टीवी पार कभी तीखे सवाब आपने सनातन धर्म के नाम पर धंकिया देने की दुकान को जो भी मोदी सरकार का विरोत करता है उसके घर सीबी आई भेज देते हैं एडी भेज देते हैं कभी पेबा कंदास कॉंग्रेस की सरकार तब आपकी पार्टी के लोगी तो मदाब उड़ा बें कभी मुस्कुराहत के साथ आप कहते हैं कि सबसे सोना मुंदा मैं हूँ पुड़ी करोड की तेरे लिए मैंने पहले वाली चोड़ दी कभी दिल की बात शादी के बाद जो पहली मुलाकात हुई थी उसमें आप कुछ भूले ही नहीं तो कभी अनसुने रास तरन अरजुन के सेट पे आपने शारूप खान को बूली मारत भी तो एक साथ था लेकिन ये आपको बिसने रखाया अलग अदास के साथ हर दिल पर राज आपकी अदालत आपकी अदालत में आज हमारी महमान है बागेश्वर पीच के प्रमुक धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री आपकी अदालत में अगला इंसा जाता हूं यूट्यूब पर मैं देख रहा था एक वीडियो है आपका और उस वीडियो को देखने से ये इंप्रेशन आता है कि जैसे प्रधानमंतरी नरेनरमोदी आपके दर्बार में आए और एक नहीं तीन-तीन ऐसे वीडियो है बागेश्वरधाम ऑफेसियल चनल पर क्या मोदी जी भी बागेश्वरधाम सरकार के भक्त हो गए है आए दिन बागेश्वर सरकार के पास नेताओं की भीड लगी रहती है जिसमें प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी जी का नाम भी शामिल है जो कुछ दिन पहले ही बागेश्वरधाम सरकार के दर्शन करने पहु शांस्त्री से यूटूब पर, आपने सिर्फ ये भर देखा, ये भी तो देखिए कि हर बार हमारी लड़की बदल दी जाती है हैपी बड़े, कहीं ये कह दिया जाता, एक ने नियूज डाली थी बागे सो सरकार 23 तारीक को परणय सूत्र में बदेंगे संतों के फौन आने लगे, ये सिर्फ मीडिया पर चुकी बागे सोर्धाम बहुत सर्च हो रहा और हन्मान जी भला सर्च हो क्यों ना, हन्मान जी तो लोगों की स्वास में ये पबन पुत्र है तो लोग बागे सुर धाम बाला जी के नाम से सर्च करते हैं तो लोगों को जो कुछ यूटूब बाले हैं, सब नहीं, कुछ यूटूब बाले हैं, जो अपनी बीवर सिफ वड़ाने के चक्कर में इस प्रकार का कुकृत्त करते हैं, जो दुष पुरचार है, और बागे सु कार से कोई भी लेना देना नहीं है ये खुद की निजता के साथ वो बेफुजुली के कार कर रहे हैं और बागे शुधामस के लिए कानूनी कारवाई भी करवारेगा शास्री जी प्रधान मंत्री को लेकर इस तरह की विडियो बागे शुर्धाम के नाम से जाएं तो आपको कुछ परवाई किये हैं अनेक बार कितने चैनलों को बंद करवाया है जो कई बार कोई खान के खिलाब कर देते थे हमारे लिए कई बार कोई धमकी डाल दे बागे शुर्धाम पहुंचे जैल अब वो ऐसी हत कड़ी हो वो पुलिस अगल बगल लगा देते थे इनसे हमारी आपके सोसे भी प्राथना इसको बहुत देखा जाएगा आपकी अदालत को जब भी देखा जाए इस प्रकार की भ्रामक जानकारी से बच रहे हम इस प्रकार कोई भी हमारा दर्वार या कथा प्रदर्शन का विसे नहीं है हमारी कथा और दर्वार दर्शन का विसे है तो हम जाते ही तुरंत आपकी अडालत के बाद लीगली कारवाई FIR अपने अमुक थाने पर करवाएं के इसके अलावा और भी बहुत सारे वीडियोज है देविन फणनवीस का है, मनुश तिवारी का है ये तो आये थे ये भी फरजी वीडियो है कि लेकिन आपके एक दो सेंटेंसेंस है जिसमें आप कुछ मोदी जी कह रहे हैं, मोदी जी आईए हाँ, वो हम लंदन में दर्वार में थे ये साइद उससे अगर ये जोड़ा हो पूरा तो देखा नहीं उससे जोड़ा हो तो खबर नहीं हो सनी मोदी जहां लंदन में राम कथा हम कर रहे थे तो स्री राम मंदीर के सनातन मंदीर के जो प्रमूख हैं वो एक मोदी जी हैं और वो भी गुजराती है तो वो दर्वार में बैठी हुई थे, किसी कारण उनकी विवस्था के कारण प्रशंसा के लिए उनका जिक्र आया तो लोगों ने साइद वो कट करके उठाया हो हमारे इसमरण में ऐसा है लेकिन ये भी गलत है ये भी अपराद है वो भी ओफिसियली बिना लीगली सहमती लिये बिना आप कोई भी वीडियो सेयर या वो ही कर सकता है ऐसा कुछ नियम हो है तो ये भी गलत है मैं आपको उता हूँ शासी जी मैंने 40 साल होगे मुझे पत्तर कारिता में ऐसे बहुत सारे उधारण मैंने देखे है चंदरा सौमी को अधारण देखा था ओ नरसी माराव के साथ उनकी तस्वीरे राजी बादी के साथ उनकी तस्वीरे जॉन मैकेंडरो के साथ तस्वीरे लिस टेलर के साथ ये अंतरास्टे च्छाते प्राप्त लोग है और वो ये तस्वीरे दिखा कर अपनी दुकान चलाते थे और वाकई में जो दुनिया के बड़े बड़े लीडर से उनसे उनकी पैचानती ब्रुनोई के सुल्तान उनके शिष्य बन गए थे इसी वज़े से अफिरिकन कंट्रीज के प्रेजिन्ट ते मुबुतू वो उनके शिष्य बन गए थे हमारा कभी भी भाव कोई आब है, सब सम्मान हमारा ये भाव नहीं है कि हम आपकी फोटो दिखा करके लोग हमको माने, देखो हम आप हमारी मीडिया पर प्रचार कर शकते हो, पर अगर दम नहीं होगी, सत्ता नहीं होगी तो व्यक्ति एक बार आएगा, लोटकर कभी नहीं आएगा, आपको भी गाली देगा, हमको भी गाली देगा तो ये माध्यम हो सकते हैं, साधन हो सकते हैं, साथ दिन नहीं तो हमारा ऐसा भाव नहीं, क्योंकि हमारे पास जो है, वो खुली किताब है उपर से नीचे तक और हम कभी यह नहीं चाहेते कि लोग देखें अब कोई देख रहा तो उनकी दिश्टी और उनकी आँख है हम तो सिर्फ यह चाहेते हमें हमारा परमात्मा अनुवान जी देखें बस क्या चाहते आप अनुवान जी से सनातन धर्म और हिंदू राष्ट फिर भी मांग पूरी नहीं होगी अगर हिंदू राष्ट आप कह देंगे कि बन गया तो हम अखंड भारत मांगेंगे अगर वाकई में आपको भरोसा है कि बजनग बली ऐसी इच्छाओं को पूरा कर सकते हैं करते हैं करते हैं करते हैं तो स्केल थोड़ा बढ़ाईए ना उनसे कहिए कि पूतिन को समझाएं कि यूकरेन से अपनी सेना वापस ले ले ये तो ये तो अंतराष्टी है क्योंकि उससे जो यूकरेन क्रिश्चन मुल्क है उनको पता चलेगा कि सनातन धर्म की शक्ती कितनी है हम अपनी तरब से प्रती दिन विश्व में कल्यान हो विश्व में सांति हो ये अरजी लगाते हैं और हनमान जी ने रामड को भी समझाया था मान जा भगवान है वापिस कर दे उजान की माता को लेकिन जिसकी आगई हो तो हनमान जी की बातें उसे नहीं भाती है गुरू के नाते हमने भी प्राथना की अब किसी की आगई हम जो बताने हमारे पास लोग आते महरा जी हम मरना जाए अब उसको क्या कहें कि जो बता रहा हो उसे भी मरना है हाद हो गई तुम पागलो जीसी बात करते हैं मेरे पागल लेकिन हम से रिमान जी बड़े बनमरता पूरवक हैं कि अगर आपको लगता है तो आपको अरजी लगाने एक बार बागे शुरधा माना चाहिए यह अरजियां लगाने का काम तो आपका है मेरा नहीं है और अंतरास इस दिन जो भी हमारे पास है चूरण चटने हम अपने गुरू जी से और बाला जी से प्राथना करते हैं विश्व का मंगल हो सबका भला हो इससे आपको फ़त नहीं पड़ेगा कि वो क्रिश्चन कंट्री है या इसलामिक मंगल भी नहीं हम तो खुद गए हैं हम तो पूर हम एक ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक की बाद सुनेंगे आपके अधालत में आज ही जज विनोध अगनी उट्टे का फैसला आज के मुकर्ण हमारी इंडिया टीवी की गाड़ी जिस पर हमला हुआ है पाईरी दुवारा यहां पर शुरू हो गई है यह यह देखे पत्तर लगातार आ रहे हैं 19 सालों से सच की बेबाक आवाज इंडिया टीवी आपकी आवाज क्या बनेंगे संयोग क्या होंगे प्रयोग 24 की पिछ है तैयार क्या विपक्ष लेगा आकार या मोदी ही हैं स्विकार कहानी कुर्सी की सुबार से शुकरवार दोपहर एक बजे सिर्फ इंडिया टीवी पार मैं वर्षा मैं सुन नहीं सकती बोल नहीं सकती पर इस मंच का हर पल मैं इंजॉय करती हूँ हर सवाल और हर जवाब को समझ सकती हैं आपकी अदालत आपके और मेरे लिए आपकी अदालत दिल से तो आईए शुरू करते हैं आज का मुखत्मा आपकी अदालत अब खास लोगों के लिए आपकी अदालत की स्पेशल स्ट्रीमिंग इंडिया टीवी के यूट्यूब चैनल पर रोबर्ट और रफ्तार नॉलेज लगाता टेक्नोलोजी जो बददकार पर पर बदलती टेक्नोलोजी की दुलिया में हम लखेंगे आपको अपडेट टेक्वील्ज देखने के लिए लोगाउन करें वेलकम बैक आज हमने मुकत्मा चलाया वागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंग कर्शन शास्तिल पर हम दें उन से पूछा उनके चमतकारों के बारे में उनके प्रवचनों के बारे में उनके धमकी भरे बयानों के बारे में उनके स्टन्स के बारे में और उनको लेकर सोशल मेडिया में चल रहे मिस्लीडिंग वीडियो के बारे में अब वक्त है कि आपके अदालत में आज के जज विन्दो दग्दी उत्ती के फैसले का बागेश और धाम के प्रमुख आचारे श्री धिरियन प्रशास्त्री पर लगे सभी आरोपों और उनके जवाब सुनने के बाद अधालत इस निश्कर्ष पर पहुची है कि रिश्य और संथ परंपरा वाले इस देश में उन्हें भी अपने विचार लोगों तक पहुचाने का इधिकार है लेकिन जिस तरह धर्म के नाम पर पाखंड और धोखा धड़ी भी होती है इसलिए स्री शास्त्री को बहुत साउधान रहने की आवशकता है अधारा तमाम इल्यामों से दिरेंश्री ध्रेंशास्त्री को बाइजब बरी करते हुए निर्देश देती है कि ब आगेश और धाम बाला जी सरकार स्री हरुमान जी की क्रपा से उन्हें यदि कोई सिद्धी और प्रसिद्धी मिली है तो उसका उपयोग लोग कल्यान और समाज की नेतिक आध्यात्मी गुन्यती के लिए करें और देश समाज में प्रेम शांती सद्भाव का वातावरण ब रहेगी आशा है कि देरेन शास्त्री सानातन धर्म के इन्हें शास्वत मूलियों के साथ भारती संत्व परंपरा को आगे बढ़ाते रहेंगे इस विश्वास के साथ की हमारे जस्ताब ने जो हिदायत दी है धिरेन शास्त्री उसका पालन करेंगे संभल कर रहेंगे और समाज में किसी भी तरह की भरांतियां न पहले इसके अध्यान रखेंगे आपके अधालत का आज का मुकदमा यहीं खत्व करते हैं अगले सब्ताब से मुलाकात होगी एक नई शक्सियत के साथ तब तक के लिए नमस्कार